कि 2nd Year एक ऐसा ईयर है जिसमें एक तो सिलेबस नया है, ठीक है, सिलेबस नया है। मोस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज में लाइक आप पढ़ोगे तो इनकम टैक्स आपका नया है, कॉस्ट आपका नया है, मैनेजमेंट आपका नया है। प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है वो आपको इतनी अच्छी हेल्प करने वाले हैं, वही क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं क्योंकि सिलेबस वाइड इतना सा है, ठीक है ना, ज्यादा बड़ा सिलेबस नहीं होता। Hi students, how are you, कैसे हो? मैं गौरव आपका स्वागत करता हूँ अपने इस चैनल Accounting guruji में। पिछले 12-13 साल से जो टीचिंग का एक्सपीरियंस है वो मैं अपने इस चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपका प्रोवाइड करता हूं। And this channel is made for only commerce students. आज की वीडियो स्पेशल है। अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी b.com फर्स्ट ईयर वालों के लिए कि भाई 2023 में एग्जाम का पैटर्न कैसे रहने वाला है, कैसे कॉपी चेक होंगी, कैसे आपको मार्क्स लाने हैं, और फर्स्ट ईयर वाले बच्चे जो गलतियां करते हैं तुम्हें वो नहीं करनी है जो पिछले साल बच्चों ने की है, ताकि तुम अच्छे मार्क्स ला सको। वो जिन्होंने पूरे साल कोई पढ़ाई नहीं करी कैसे अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, वो चीज़ें मैंने आपको बताई थी और बहुत ज़्यादा, अ, रिस्पॉन्स आया। तो उसमें कमेंट्स आए थे 2nd Year वालों के, Final Year वालों के, सर हमें भी बता दो हमसे कौन सी आपकी दुश्मनी है, हम भी तो आपके सगे हैं। तो भाई सब मेरे सगे हो, टेंशन मत लो। आज आपके लिए भी वीडियो लेकर आ चुका हूँ। आज मैं अपनी इस वीडियो में Final Year और 2nd Year दोनों बच्चों के लिए, मतलब यहाँ पे एक तरह से कंसोलिडेटेड वीडियो बना रहा हूँ। इस वीडियो को चाहे 5 मिनट की हो, 10 मिनट की हो, इससे ज़्यादा नहीं होगी। इस वीडियो को देखने के बाद मैं 100% श्योर हूँ कि आप सबके मार्क्स अच्छे आने वाले हैं। आप सबको मोटिवेशन तो मिलेगा ही पढ़ने के लिए, साथ में एग्जाम में कैसे तैयारी करनी है, मार्क्स परसेंटेज कैसे फर्स्ट डिवीजन ले जानी है, एक बहुत बड़ा सिनेरियो। देखो मैं आपको बताता हूँ, आप b.com कर रहे हो, चाहे आप b.com फर्स्ट ईयर में हो, 2nd Year में हो, Final Year में हो, जब आप Final Year कंप्लीट कर लोगे तो आपकी एक मार्कशीट आपको मिलेगी जिसमें कंसोलिडेटेड मार्कशीट होती है, जिसमें तीनों साल के मिलाकर मार्क्स होते हैं, तभी जाकर आपकी डिवीज़न बनती है। अब किसी की फर्स्ट ईयर में मान लीजिए फर्स्ट डिवीज़न आ गई, बहुत चौड़ा हो रहा है, मेरी फर्स्ट डिवीज़न आ गई, 65% आ गए, 75% आ गए, 2nd Year में डब्बा गुल हो गया, मार्क्स बिल्कुल कम हो गए, 40-45 पे अटक गया मामला, और थर्ड ईयर में भी 50-55 ही आए, तो क्या आपकी फर्स्ट डिवीजन बनेगी? एवरेज लगा के देखो, नहीं बनेगी। तो कोशिश ये करनी है हमें कि अपना एक, अ, टारगेट लेके चलना है कि हाँ, हमारी जो Final Year की एक कंसोलिडेटेड मार्कशीट आएगी उसमें मुझे इतने परसेंट चाहिए। अगर आप अभी से ही वो टारगेट बना के चल लोगे तो आप 3 साल में मैनेज करके नंबर ला सकते हो। ऐसा मैंने किया था। मेरा टारगेट था, क्योंकि मैं जॉब करता था, जॉब के साथ मैंने कभी मार्क्स को तवज्जो नहीं करी, लेकिन मुझे पता लगा कि हाँ, अगर किसी जॉब में जाना है तो फर्स्ट डिवीजन तो मांगते ही मांगते हैं। मैंने हमेशा समझने को, अ, फील को, मतलब जो सब्जेक्ट्स होता है उसको समझने पे ध्यान दिया, नंबर पे कभी ध्यान नहीं दिया, क्योंकि मुझे पता था मुझे टीचर बनना है और टीचर बनने के लिए नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने अपने सब्जेक्ट की नॉलेज ली है, लेकिन फिर भी 1-2 दिन, हफ्ते, 15 दिन, 20 दिन की पढ़ाई में फर्स्ट डिवीजन कैसे ला सकते हैं, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले बात करूँ मैं 2nd Year वालों के लिए। अगर आप Final Year के स्टूडेंट हो तो वीडियो स्किप करके आगे भी जा सकते हो और अपनी वीडियो देख लीजिए। अगर आप 2nd Year के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आगे देखते रहिएगा। देखो, 2nd Year को एक बात कहा जाता है हमारे टीचर कहा करते थे, और मैं भी अपने बच्चों को यही सब बताता हूँ कि सेकेंड ईयर एक ऐसा ईयर है जिसमें एक तो सिलेबस नया है, ठीक है, सिलेबस नया है। मोस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ में लाइक आप पढ़ोगे तो इनकम टैक्स आपका नया है, कॉस्ट आपका नया है, मैनेजमेंट आपका नया है, और बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जो आपको नए मिलेंगे। दूसरा, सेकंड ईयर एक ऐसा ईयर है जिसमें या तो मार्क्स कम आते हैं या फर्स्ट ईयर से बहुत अच्छे आते हैं। उसका रीज़न है हमारा इंटरेस्ट। तो सबसे बड़ी चीज़ है सेकंड ईयर में इंटरेस्ट होना। और वो बच्चे ध्यान से देखो वीडियो को जो पूरे साल अब तक पढ़ाई नहीं की है और अब दिख रहा है कि जनवरी आ गई, मार्च में अप्रैल में एग्ज़ाम है, अगर सेमेस्टर है तो एक सेमेस्टर हो चुका लेकिन डब्बा गुल रहा, तो कोई बात नहीं, कुछ चीज़ें ध्यान से समझने की ज़रूरत है, अच्छे मार्क्स आपके आ सकते हैं। एक बात तो मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि अगर आप बुक नहीं ले सकते, क्वेश्चन बैंक तो ले ही लो, मतलब अभी ले लो, देर मत करो। कुछ बच्चे कहेंगे मार्केट में तो अभी आए ही नहीं, अरे पिछले साल के पुराने ले लो, कम से कम दो कंपनी के ले लो, उनको बैठ के एनालिसिस करो कौन से क्वेश्चंस कॉमन है, उनको तैयार करो, समझो और अपनी एक तो स्किल्स बढ़ाओ प्रेजेंटेशन पे, लिखने पे। जितना अच्छा लिखोगे वो आपके लिए अच्छा होगा। कुछ पॉइंट्स ज़रूरी हैं समझने, आइए समझते हैं। सबसे पहले टफ देन फर्स्ट ईयर, ये मैंने अभी बताया कि जो सेकंड ईयर है वो फर्स्ट ईयर से टफ होता है। अब मैं आपको डरा नहीं रहा, मैं आपको अवेयर कर रहा हूँ। ये मत सोचो फर्स्ट ईयर में क्या था, 25% पोर्शन ट्वेल्थ वाला था, इलेवेंथ वाला था, मानना नहीं मानना, सच है ना, यस। लेकिन सेकंड ईयर में सब कुछ नया है। इनकम टैक्स पहले कभी पढ़ा नहीं, कॉस्ट अकाउंट पहले कभी पढ़ा नहीं, बेसिक्स पढ़ा होगा तो बात अलग है। और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं थ्योरी में जो आपको लगेगा। अब ऐसे कुछ यूनिवर्सिटी में ये सब्जेक्ट Final ईयर में होते हैं, इनकम टैक्स वगैरह, तो आप अपने हिसाब से समझ लीजिए। So the main things is about to कि सेकंड ईयर में आपको फर्स्ट ईयर से ज़्यादा एफर्ट्स देने पड़ेंगे। अब तक अगर टाइम ने कुछ नहीं करा तो अब करिए प्लीज़। न्यूमेरिकल नहीं कर सकते तो थ्योरी के लिए दो क्वेश्चन बैंक लेकर उस पर प्रैक्टिस जारी कर दो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैं जल्दी आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नए आए हो। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है, चैनल के नाम से ही है, टेलीग्राम पे जाके सर्च कर लो accounting guruji, मिल जाएगा, जाके फॉलो कर लो, ठीक है। न्यू सिलेबस की बात करें तो मैंने बताया अभी न्यू सिलेबस होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब ये अच्छी बात है इसकी, ये गुडनेस है सेकंड ईयर की। क्या मैं एग्जांपल देता हूँ, इनकम टैक्स है। इनकम टैक्स अगर आपके सेकंड ईयर में है या किसी के Final ईयर में हो सकता है, इनकम टैक्स के कुछ क्वेश्चन आते ही आते हैं, जैसे सैलरी का क्वेश्चन है, आता ही आता है, है ना। बिजनेस एंड प्रोफेशन और हाउस प्रॉपर्टी, उसमें से एक आता ही आता है। कंसोलिडेटेड जो वो होता है ना टैक्स कैलकुलेशन ऑफ टैक्सेशन, आता ही आता है। कुछ थ्योरी के क्वेश्चन है, जैसे आपका आपका टैक्स डिडक्शन हो गया या इवेशन हो गया, टैक्स इवेशन, ऐसे कुछ टॉपिक्स हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मेरी वीडियोस आप देख लीजिए, पुरानी डली हुई हैं थ्योरी की, वो आपको मिल जाएगी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में, आते ही आते हैं। ये सबसे बढ़िया बात है, वरना हमें कन्फ्यूजन है क्या करें क्या ना करें। आप खुद देखोगे मॉडल में आपको मिलेंगे मिलेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं कॉस्ट अकाउंट की बात करूं, कॉस्ट अकाउंट का रिकॉन्सिलेशन वाला क्वेश्चन आता ही आता है। कॉस्ट अकाउंट का आपका जो क्वेश्चन होता है ना वो जिसमें कोशीट कोशीट ना आए, टेंडर आता ही आता है। कॉर्पोरेट अकाउंट जो होता है वो आता ही आता है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं आप ये चीज़ समझिए कि कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो आते ही आते हैं, आप उन्हें करके अच्छे समझ के अपने मार्क्स फाइनल कर सकते हैं। और थ्योरी में भी ऐसा कुछ है तो ये चीज़ आपको समझनी होगी। अब आप कहोगे सर ये कौन से क्वेश्चन है, कहाँ से पता करें, तो आप इंपॉर्टेंट वाली वीडियोस हमारे चैनल पर देख सकते हो। अगर मिल सकेगी तो मैं उसको आई बटन पे लिंक दे दूंगा। अदरवाइज आप क्या कर सकते हो, दो क्वेश्चन बैंक मार्केट से परचेज करो और उनको कंपैरिजन करो, जो क्वेश्चंस कॉमन है उनको तैयार कर लो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, वही मैंने कहा जो आपको हेल्प करेंगे। प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है वो आपको इतनी अच्छी हेल्प करने वाले हैं, वही क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, क्योंकि सिलेबस वाइड इतना सा है, ठीक है ना, ज़्यादा बड़ा सिलेबस नहीं होता। अब कॉस्ट अकाउंट में लिमिटेड चैप्टर्स हैं, वही है, कुछ नया ऐड ही नहीं हो सकता। इनकम टैक्स में वही चैप्टर्स हैं, वही चले आ रहे हैं आप पिछले 20-30 साल से, कोई कुछ खास बढ़ा नहीं है। थोड़ा बहुत अमेंडन होता है बट इतना ज़्यादा नहीं होता। तो ये चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ अगर ये चीज़ समझ ली तो सेकंड ईयर में अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। तो अब तक अगर पढ़ाई नहीं की है, मार्केट से जाके दो क्वेश्चन बैंक खरीद लो, थ्योरी कॉमन करके उसे स्टडी करना शुरू कर दो, न्यूमेरिकल देख लो कौन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आए थे, वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है, उनको तैयार कर लो जैसे कि मैंने अभी बताया आपको, ठीक है। बाकी प्रॉब्लम के लिए आप मुझे कमेंट करें या इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लें, वहाँ पे भी डीएम कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे Final ईयर वालों की। तो देखो Final ईयर वालों समझ जाओ, अगर फर्स्ट ईयर में मार्क्स कम रह गए, सेकंड ईयर में कम रह गए, this is a last chance to grow your marksheet up. अपनी मार्कशीट को ऊपर ले जाने का ये मौका है लास्ट। मान लीजिए आपके फर्स्ट ईयर में 65% आए, सेकंड ईयर में 55% आए, अब एवरेज आपका क्या आ रहा है, जी हाँ 120, यानी कि अगर मैं डिवाइड करूँ 2 से 60% बन रहा है। अब आपको अगर फर्स्ट डिवीजन लानी है Final ईयर में तो अब भी 60% लाने पड़ेंगे। तीनों साल के मिला के 3 से भाग कर लो, एवरेज आ जाएगा, वो आपका डिवीजन बैठेगी आपकी, ध्यान रखना। तो कोशिश करो Final ईयर में अच्छे मार्क्स आए, उसके लिए कुछ टिप्स है, ध्यान से देख लो, समझ लो, वरना पछताओगे। जो थंबनेल में लिखा है गलत नहीं लिखा। देखो वाइड सिलेबस, अब सिलेबस वाइड क्यों है, डीप क्यों है, पता ही नहीं कहाँ से आ जाए। अक्सर मैं बच्चों को देखता हूँ, सर मैंने क्वेश्चन बैंक पूरा रट के गया था, मैं पता नहीं कहाँ से आ गया क्वेश्चन। ऑप्शनल जो क्वेश्चन होते हैं, पहली बात तो आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑप्शनल है, एमसीक्यू बेस है, उसमें क्वेश्चन कहाँ से टपक जाए, एग्जामिनर ने क्या सोच के क्वेश्चन रख दिया कुछ नहीं पता। करंट सिनेरियो से भी क्वेश्चन आते हैं, जैसे जीएसटी है तो देश में क्या चल रहा है, टैक्स इनपुट आउटपुट टैक्स के ऊपर क्या चल रहा है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट पे कोई नया रूल आया, आरबीआई ने कोई नया रूल लिखा है, उस पर क्वेश्चन आ जाता है। तो करंट अफेयर से भी आप उठा सकते हो क्वेश्चंस को। दूसरा, कम से कम दो क्वेश्चन बैंक नहीं तीन क्वेश्चन बैंक को समझ के चलो। और मैं तो कहूँगा अगर आपके पास टाइम है तो क्वेश्चन बैंक से अच्छा है बुक वगैरह इशू करवा लो अपने कॉलेज की लाइब्रेरी से और उसको रीडिंग मार दो। नो रट्टा, मैंने कहा ना रट्टा पिकेशन नहीं काम आने का, बस जो रटते हैं वो Final ईयर में मार्क्स नहीं आते।
कहते तो हैं मैं सौ के सौ करके आया, आते वही पैंतालीस चालीस पैंतीस है। ये गलती आपको नहीं करनी है, समझ में आ रही है? आपको बस करना यह है कि आप या तो बुक्स वगैरह रीडिंग करना शुरू कर दो चैप्टर को, जितना रीड करोगे। एक चीज़ आपको हेल्प करेगी वो है ग्रुप स्टडी। अगर आप दो तीन फ्रेंड है, तीन चार फ्रेंड है, तो इकट्ठे बैठ के स्टडी करोगे तो बहुत सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। एक चीज़ और आपको हेल्प करेगी वो है सेल्फ नोट्स। एक कॉपी ले लो, हर सब्जेक्ट की अलग कॉपी, उस कॉपी में जो भी आप पढ़ रहे हो उसे पॉइंट वाइज लिखते रहो, वो आपका एक एक क्वेश्चन बन रहा है कि आप तो उसमें से आ जाए। तो खुद के भी नोट्स बनाओ अपने, जितने बना सकते हो वो आपको हेल्प करेगा। यूज़ टू और थ्री क्वेश्चन पेपर मैंने आपको बताया, and this is your final chance. Deep knowledge आपको थोड़ी लेनी है, समझ के पढ़ के, बस एक तो रट्टा नहीं करना, एक अपना कॉपी बना के स्टडी करना। This is your final chance. अपने आप से ये सवाल करो कि हाँ भाई तेरा फाइनल चांस है, अगर अब अच्छे नंबर आ गए तो जो तेरी मार्कशीट है उसमें अच्छी मार्क्स आ जाएंगे, अदरवाइज़ फिर वो भी पीछे रह जाओगे। तो आई होप आपको पूरा गाइडेंस मिल गया है, पूरा समझ में आ गया है। डोंट मेक फूल, अपने आप को मत बनाओ फूल, और ये नहीं कि चलो कर लेंगे अभी टाइम बहुत पड़ा है, एक महीना है, दो महीना है, कुछ नहीं, बस अभी के अभी लग जाओ। कोई भी गाइडेंस चाहिए तो कमेंट करो, क्योंकि ये चैनल स्पेशली कॉमर्स वाले बच्चों के लिए है। और एक वीडियो भी आने वाली है काफ़ी अच्छी, वो मैं आपको बताऊंगा, सरप्राइज़ है आपके लिए, तो उसके लिए be ready for this and subscribe करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Bye bye.